वास्तु शास्त्र का हमारे जीवन में बहुत ही खास महत्व है। अगर इसके अनुसार घर या घर में रखा कुछ फर्नीचर इधर उधर हो जाता है तो वास्तु दोष लगता है, साथ ही कई पचड़नों में पड़ना पड़ता है। इसी के आधार पर वास्तु शास्त्र में कुछ खास उपाय कोर्ट कचहरी के मामलों से निपटने के लिए बताए गए हैं। आइए जानते हैं ज्योतिष आचार्य से क्या उपाय हैं।
देखिए, कोई भी व्यक्ति कोर्ट कचहरी थानों के कानूनी पचड़ों में पड़ना नहीं चाहता है, लेकिन किसी कारणवश किसी विवाद के चलते यदि आप कोर्ट या पुलिस से संबंधित किसी मामले में उलझ गए हैं, फंस गए हैं, तो शीघ्रता से आप इन मामलों से किस प्रकार से निकलें, इस पर हम विचार कर सकते हैं। यदि किसी कोर्ट के किसी मामले, थाने के किसी मामले से संबंधित कागज यदि हैं या फाइल हैं और आपने उसको दक्षिण पश्चिम की दिशा में रखे हैं, तो ऐसा करने से वह मामला कोर्ट के अंदर जो है लंबा खिंच सकता है, इसलिए आप उसको दक्षिण पश्चिम दिशा से उस फाइल को वहां से हटा दीजिए। और उस फाइल को या उन कागजों की रखने की सही दिशा उत्तर या पूर्व दिशा है और उत्तर पूर्व, इन दिशाओं में यदि आप उस फाइल को रखते हैं तो वह मुकदमे कोर्ट में लंबे नहीं चलेंगे, शीघ्रता से वह समाप्त हो जाएंगे। कोर्ट जाते समय हमको वास्तु के अनुसार गहरे रंग के वस्त्र पहन करके जाना चाहिए और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार हम उसको देखें तो जो फाइल है उस फाइल के किसी एक कोने में हमको केसर और हल्दी मिला करके स्वास्तिक का चिन्ह बना करके रखना चाहिए। और हनुमान जी की पूजन, हनुमान चालीसा का पाठ, सुंदरकांड का पाठ, भैरव की साधना, भगवती की पूजन पाठ, भगवती बगलामुखी का पूजन अनुष्ठान इत्यादि करने से हमको कानूनी मामलों में, कोर्ट कचहरी के मामलों में, अन्य जमीन इत्यादि से संबंधित जो मामले हैं उसमें हमको विजय की प्राप्ति होती है और जो शीघ्रता से ये जो सारे मामले हैं समाप्त हो जाते हैं। और एक उपाय है, काले कुत्ते को रोटी देने से भी शनि, राहु, केतु जैसे जो ग्रह हैं उन ग्रहों का दोष समाप्त होता है और इनसे भी कोर्ट कचहरी के जो मामले हैं वो शीघ्रता से निपट जाते हैं।